Hello friends, welcome to my channel. मैं हूं Aman Thakur. आज हम बात करने वाले हैं LIC के एक बहुत ही बढ़िया प्लान के बारे में, जिसका नाम है बीमा ज्योति और टेबल नंबर है 860, ये जिसे हम प्लान नंबर भी कहते हैं। देखिए, बीमा ज्योति एक non linked, non participating, guaranteed additions वाला प्लान है। देखिए, नॉन लिंक्ड का मतलब होता है ऐसा प्लान जिसमें जो आपके द्वारा इन्वेस्ट किया गया पैसा है, या आप सिंपल शब्दों में समझ सकते हैं कि जो आप प्रीमियम जमा करवाएंगे वो मार्केट से लिंक नहीं होगा, अर्थात आपको मिलने वाला जो बेनिफिट है वो सेव रहेगा, सुरक्षित रहेगा। नॉन पार्टिसिपेटिंग का मतलब है कि आपके द्वारा लगाया गया जो पैसा है वो मार्केट की पार्टिसिपेशन से अलग है, यानी कि कंपनी को चाहे नुकसान भी हो चाहे फायदा हो, पर आपका कोई भी नुकसान नहीं होगा, क्योंकि आपके लिए गारंटीड एडिशन जो है वो पॉलिसी जब आप खरीदते हैं तभी डिक्लेयर कर दिया जाता है। अर्थात गारंटीड एडिशन एक ऐसा बोनस है जिसकी वैल्यू पहले से ही डिक्लेयर कर दी जाती है कि आपको इतना पैसा जो है वो मिलेगा ही मिलेगा बोनस के रूप में। तो चलिए इसकी डिटेलिंग के लिए वीडियो कंप्लीट देखते हैं। सबसे पहले यहाँ पर इसके यूनिक सेलिंग पॉइंट्स बताए गए हैं। देखिए, बीमा ज्योति एक ऐसा प्लान है जिसमें जो एज लिमिट है ना वो बहुत वाइड दी गई है, क्योंकि आप 90 दिन के किसी बच्चे से लेकर 60 साल तक के व्यक्ति को ये प्लान सेल कर सकते हैं। ये एक आइडियल चाइल्ड पॉलिसी है विद गारंटीड एडिशंस। मतलब देखिए, अगर हम बच्चों के प्लान्स के बारे में बात करें तो बच्चों के जो प्लान्स हैं जो बच्चों के लिए स्पेशली बनाए गए हैं वो ज्यादा नहीं है, और उनमें अगर हम बात करें कि कोई ऐसा प्लान हो जिसमें गारंटीड एडिशन की सुविधा हो, गारंटीड एडिशन बोनस की सुविधा हो, तो बीमा ज्योति उनमें से सबसे बढ़िया प्लान रहेगा। और इसमें रिस्क कवर जो है वो कितना है, 125% ऑफ सम अश्योर्ड। डेथ और मैच्योरिटी सेटलमेंट दोनों की ही ऑप्शंस इसमें अवेलेबल है। जो इसमें फीचर्स दिए गए हैं ये हमें कॉम्बिनेशन के रूप में बाकी किसी पर्टिकुलर प्लान में नहीं मिलते हैं, तो यही फीचर्स हैं जो कि इसे खास बनाते हैं। अब हम बात करेंगे इसके जो मेन फीचर्स हैं उनके बारे में। तो देखिए, जैसे कि इसमें बताया गया है कि बीमा ज्योति एक non linked, non participating, individual limited premium payment plan है। तो देखिए, जैसे कि हमने बात की कि ये नॉन लिंक्ड है और नॉन पार्टिसिपेटिंग है, वो तो आप समझ गए। इंडिविजुअल का मतलब है कि कोई भी एकल व्यक्ति, सिंगल व्यक्ति जो है वो अपने लिए इसे खरीद सकता है या अपने बच्चे के लिए खरीद सकता है, अपनी वाइफ के लिए खरीदना चाहे वो आप कर सकते हैं।
और खास बात है कि ये लिमिटेड प्रीमियम पेमेंट प्लान है, अर्थात जितनी पॉलिसी की टर्म होगी आपको पूरा टर्म प्रीमियम नहीं भरना पड़ेगा, आपको उस टर्म से कम समय के लिए प्रीमियम भरना पड़ेगा। अगले जो इसका खास पॉइंट है वो है गारंटेड रिटर्न या फिर गारंटेड एडिशंस। देखिए, इसमें गारंटेड एडिशन की वैल्यू कंपनी के द्वारा स्टार्टिंग में ही फिक्स कर दी गई है, जो है पचास रुपए पर हजार sum assured of the value per year. यानी कि अगर सम अश्योर्ड की वैल्यू हजार रुपए है तो पचास रुपए हर साल गारंटेड एडिशन आपके खाते में जुड़ता जाएगा और जब आपकी पॉलिसी मेच्योर होती है तब आपको ये मिल जाता है। ओनली गारंटेड प्लान है जो कि बच्चों की चाइल्ड एजुकेशन या फिर मैरिज में बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहता है। अगर आप अपने बच्चे के लिए कोई प्लान सोच रहे हैं लेने की, तो जो बीमा ज्योति प्लान है ना, ये बच्चों के लिए बहुत बढ़िया प्लान है क्योंकि गारंटेड एडिशंस की सुविधा इसमें अवेलेबल है। पाँच राइडर्स हैं इसमें, ऑप्शनल राइडर्स हैं, जिन्हें कि कोई भी राइडर जो भी आप लेना चाहते हैं थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम देके वो राइडर जो है वो लिया जा सकता है। और खास बात जो कि हमने पहले भी की कि available up to the age of sixty years, यानी कि 60 साल तक के व्यक्ति को इस प्लान को दिया जा सकता है या फिर 60 साल तक का व्यक्ति इस प्लान को अपने लिए खरीद सकता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे पॉलिसी की जो एलिजिबिलिटी कंडीशंस हैं उन पे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे मिनिमम और मैक्सिमम एज एट एंट्री। तो देखिए, जैसे कि हमने बात की कि 90 दिन के बच्चे से लेकर 60 साल तक के व्यक्ति को इस प्लान को दिया जा सकता है, अवेलेबल है ये 90 दिन से 90 दिन के बच्चे से लेकर 60 साल तक के व्यक्ति के लिए, ठीक है। मिनिमम और मैक्सिमम एज एट मैच्योरिटी, तो देखिए मिनिमम एज एट मैच्योरिटी है 18 साल और मैक्सिमम एज एट मैच्योरिटी है 75 यानी कि 75 साल। पॉलिसी की टर्म इसमें 15 साल से लेकर 20 साल है, जो भी आपको सुटेबल लगे वो आप चुन सकते हैं। प्रीमियम पेइंग टर्म, जैसे कि हमने बात की कि प्रीमियम पेइंग टर्म इसमें पॉलिसी टर्म से कम है, और कितनी कम है, जो भी आप पॉलिसी टर्म अपने लिए चूज करते हैं ना उससे 5 साल माइनस कर दीजिए तो वो हो जाएगी आपकी प्रीमियम पेमेंट टर्म। अब जैसे मान लीजिए कि आपने पॉलिसी टर्म अगर चुनी है 15 साल की, तो आपको प्रीमियम जो भरना पड़ेगा वो सिर्फ 10 साल ही भरना पड़ेगा। अगर आपने अपनी जो पॉलिसी की टर्म है वो 20 साल चुन ली है तो 5 माइनस कर दीजिए, सिर्फ 15 साल ही आपको प्रीमियम भरना पड़ेगा। तो ये इसमें अच्छी बात है क्योंकि ज्यादातर लोग सोचते हैं कि हम लंबी पॉलिसी, लंबे समय की पॉलिसी नहीं लेना चाहते, तो ऐसे लोगों के लिए बहुत सुटेबल प्लान है। नेक्स्ट हम बात करेंगे इसमें मिनिमम सम अश्योर्ड और मैक्सिमम सम अश्योर्ड की। तो देखिए, मिनिमम सम अश्योर्ड इसमें 1 लाख रुपए है और मैक्सिमम सम अश्योर्ड इसमें है नो लिमिट, मतलब जितना आप चाहें उतना ले सकते हैं, पर वो डिपेंड करता है आपकी इनकम। नेक्स्ट है जी कमेंसमेंट ऑफ रिस्क, क्योंकि देखिए इसमें जो मिनिमम एज एट एंट्री है वो 90 डेज है, तो कमेंसमेंट ऑफ रिस्क की अगर हम बात करें तो जब तक जो बच्चा है अगर उसकी आयु आठ साल से कम है तो पॉलिसी लेने के दो साल के बाद रिस्क की कमेंसमेंट हो जाती है, या फिर जब बच्चा जो है आठ साल का हो जाए। अब इनमें से जो अर्लियर हो जाता है तो तब जो है रिस्क जो है पॉलिसी होल्डर के नाम पे कमेंस हो जाता है। नेक्स्ट हम इसमें बात करेंगे मेच्योरिटी और डेथ बेनिफिट की। देखिए मेच्योरिटी पे जो जब प्लान मेच्योर होगा, कंप्लीट टर्म हो जाएगी, उसके बाद जब प्लान मेच्योर होगा तो आपको इसकी मेच्योरिटी मिलती है। तो मेच्योरिटी के समय सम अश्योर्ड, जितना भी सम अश्योर्ड है प्लस गारंटेड एडिशन आपको मिलेगा। और गारंटेड एडिशन, जैसे कि हमने बात की कि गारंटेड एडिशन की वैल्यू जो शुरू में ही कंपनी के द्वारा डिक्लेयर कर दी गई है वो है पचास रुपए पर हजार of sum assured per year जो है वो आपके पॉलिसी अकाउंट में ऐड होता रहता है और सम अश्योर्ड प्लस जितना भी गारंटेड एडिशन बोनस बना होता है वो मेच्योरिटी पे मिल जाता है। और अगर हम बात करें डेथ बेनिफिट की, तो अगर जो डेथ है वो कमेंसमेंट ऑफ रिस्क से पहले हो जाती है तो जितना भी प्रीमियम भरा गया है वो वापस मिल जाता है। पर अगर डेथ जो है वो कमेंसमेंट ऑफ रिस्क के बाद होती है तो या तो 125 परसेंट ऑफ सम अश्योर्ड मिल जाएगा, या फिर जितना भी एनुअल प्रीमियम भरा गया है उसका सात गुना जो है नॉमिनी को मिल जाता है। अब इनमें से जो भी वैल्यू ज्यादा रहती है वो नॉमिनी को दे दिया जाता है। इसमें जो आपके पास राइडर्स की भी सुविधा है ना वो भी दी गई है। पांच तरह के राइडर्स दिए गए हैं जो कि ऑप्शनल रहते हैं। अगर आपको सुटेबल लगे और आप चूज करना चाहें तो आप थोड़ा सा एक्स्ट्रा प्रीमियम देके अपने लिए राइडर की सुविधा भी ले सकते हैं, उसका फायदा उठा सकते हैं। तो देखिए सबसे पहले दिया गया है accidental death and disability benefit rider, second है एक्सीडेंटल बेनिफिट राइडर, नेक्स्ट है न्यू टर्म एश्योरेंस राइडर, उसके बाद क्रिटिकल इलनेस राइडर है और LIC का जो प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर रहता है उसकी भी सुविधा अवेलेबल है। अब देखिए यहाँ पर ये जो चार नंबर पे प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर दिया गया है, मैं स्पेशली कहूंगी कि अगर आप ये प्लान किसी बच्चे के लिए ले रहे हैं, बच्चे यानी कि जिसकी आयु जो है कम है, चिल्ड्रन पॉलिसी के रूप में इसे ले रहे हैं, तो आप हमेशा इस पॉलिसी को प्रीमियम वेवर बेनिफिट राइडर के साथ ही लें, क्योंकि अगर जो बच्चे का पिता है या माता है, जो भी मतलब पॉलिसी में प्रपोजर बना है, उनके साथ अगर कुछ मिस हैपनिंग हो जाती है, तो अगर पॉलिसी प्रीमियम वेवर बेनिफिट के साथ ली है तो उससे ये फायदा रहता है कि प्रीमियम नहीं भरना पड़ता है, प्रीमियम वेव ऑफ हो जाता है, पर पॉलिसी वैसे ही चलती रहती है और पॉलिसी के जो लाभ हैं वो बच्चे को एज इट इज मिलते रहते हैं।
नेक्स्ट हम इसमें बात करेंगे कि इस पॉलिसी में लोन और सरेंडर की सुविधा भी अवेलेबल है। अगर आपकी पॉलिसी दो साल तक पूरे प्रीमियम भरे गए हैं, दो साल तक प्रॉपर वे में चली है, तो दो साल के बाद आप उस पॉलिसी पे लोन भी ले सकते हैं और अगर चाहें तो उसे सरेंडर भी करवा सकते हैं। साथ ही साथ इनकम टैक्स बेनिफिट भी इसमें आपको मिलेगा। अंडर 80C और under section ten ten D income tax का लाभ आप इस पॉलिसी पे उठा सकते हैं। अब हम इस पॉलिसी को, इस बीमा ज्योति प्लान को समझेंगे एक एग्जांपल के साथ। तो देखिए स्क्रीन पे है मिस्टर राहुल, जिनकी एज है थर्टी इयर्स, तीस साल इनकी एज है। इन्होंने अपने लिए ना एक करोड़ का सम अश्योर्ड लिया है। पॉलिसी की टर्म चुन, इन्होंने चुनी है बीस साल की। तो देखिए जो पॉलिसी की टर्म रहती है उससे पांच साल कम पीपीटी हो जाती है। तो इनकी जो पीपीटी है यानी कि प्रीमियम पेमेंट टर्म है वो है पंद्रह साल, यानी कि इन्हें बीस साल की पॉलिसी टर्म लेकर सिर्फ पंद्रह साल ही प्रीमियम पेमेंट करनी पड़ेगी। अब जो इनकी कंडीशंस हैं उनके हिसाब से अगर एनुअल प्रीमियम बनाया जाए तो वो बन रहा है सात लाख सतहत्तर हजार और नौ सौ रुपए। अब हम चेक करेंगे कि इस पॉलिसी में जो बेनिफिट्स मिलेंगे ना वो क्या होंगे। तो इस पार्ट को आप ध्यान से समझेंगे। देखिए अब जो मिस्टर राहुल है ना, मान लीजिए कि पॉलिसी उन्होंने करवाई और पॉलिसी करवाने के पांच साल बाद उनके साथ कुछ मिस हैपनिंग हो जाती है तो उनके परिवार को क्या मिलेगा। ठीक है, सबसे पहले जैसे कि हमने बात की कि इसमें 125% ऑफ सम अश्योर्ड जो है वो डेथ बेनिफिट के रूप में मिल जाता है। ठीक है, तो सबसे पहले तो फैमिली क्लेम करेगी कितना, 125% ऑफ बेसिक सम अश्योर्ड। अब बेसिक सम अश्योर्ड कितना था इसका, एक करोड़ रुपए। तो एक करोड़ का 125% कितना हो गया, 1.25 करोड़। ठीक है ना। अब क्योंकि गारंटेड एडिशन भी तो इसमें हर साल ऐड हुआ है, है ना, पांच साल तो पॉलिसी चली ही है ना। तो एक साल का जो हो गया कितना हो गया वो 50 इंटू सम अश्योर्ड और डिवाइडेड बाय थाउजेंड, और पांच साल का करना है तो इसको पांच से गुणा कर दीजिए, मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो कितना हो गया ये 25 लाख रुपए। ठीक है, तो अब देखिए 1.25 करोड़, ये तो 125% ऑफ सम अश्योर्ड हो गया, और 25 लाख जो है वो कितना हो गया, वो हो गया इसका गारंटीड एडिशन। दोनों को जोड़ दीजिए तो उनके नॉमिनी को कितना डेथ बेनिफिट के रूप में पैसा मिलेगा, क्लेम के रूप में मिल जाएगा 1.50 करोड़, यानी कि डेढ़ करोड़ रुपया जो है वो उनके नॉमिनी को मिल जाएगा डेथ बेनिफिट के रूप में, अगर जो डेथ है वो पांच पॉलिसी ईयर से बाद हो जाती है, मतलब पॉलिसी करवाने के पांच साल के बाद हो जाती है।
नेक्स्ट हम बात करेंगे कि अगर उनकी जो डेथ है वो पंद्रह पॉलिसी ईयर्स के बाद होती है, मतलब पॉलिसी करवाए हुए पंद्रह साल हो गए हैं तब उनकी डेथ हो जाती है। तो देखिए सबसे पहले तो वही हो गया, क्योंकि बेसिक सम अश्योर्ड का 125 परसेंट जो कितना बन गया 1.25 करोड़, ठीक है। अब क्योंकि पॉलिसी पंद्रह साल तक चली है, ठीक है, प्रीमियम भरा गया है, तो पंद्रह साल का गारंटेड एडिशन भी इसमें ऐड होगा। और पंद्रह साल का गारंटेड एडिशन कितना बन गया, वैसे ही कैलकुलेट करेंगे जैसे पहले किया, बस उसमें पांच से मल्टीप्लाई करवाया था, यहाँ पंद्रह से करवा देंगे, ठीक है। तो ये कितना बन गया पचहत्तर लाख। तो पचहत्तर लाख और एक पॉइंट पच्चीस करोड़ इनको जोड़ दीजिए तो डेथ बेनिफिट कितना मिल जाएगा उनके परिवार को, दो करोड़ रुपए। अब बात करते हैं कि अगर मिस्टर राहुल पूरी टर्म के दौरान सरवाइव करते हैं, सकुशल अपना जीवन अगर व्यतीत कर रहे हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं आई है, तो उन्हें मिलेगा मैच्योरिटी बेनिफिट। अब देखिए अगर हम मैच्योरिटी बेनिफिट की बात करें तो मैच्योरिटी बेनिफिट में हमने जैसे शुरू में ही बात की थी कि एक तो मिलेगा उन्हें सम अश्योर्ड। अब सम अश्योर्ड कितना है, एक करोड़ रुपया, है ना, और साथ ही साथ मिलेगा गारंटेड एडिशन। अब देखिए बीस साल जो पॉलिसी की टर्म है तो उसका बीस साल का गारंटेड एडिशन ऐड होगा, तो गारंटेड एडिशन कितना बन गया, एक करोड़ रुपए। यानी कि उन्हें जो पूरी मैच्योरिटी मिलेगी वो मिलेगी दो करोड़ रुपए की मैच्योरिटी। अब अगर इस प्लान में हम थोड़ा सा कैलिब्रेशन करें और चेक करें, देखिए एक साल का प्रीमियम उन्होंने भरा सात लाख सत्तर हजार और नौ सौ रुपए, पंद्रह साल में भरा एक करोड़ सोलह लाख अट्ठासठ हजार और पांच सौ रुपए, और मैच्योरिटी उन्हें मिल रही है कितनी, दो करोड़ रुपए की। तो इस तरह से जो बीमा ज्योति प्लान है बहुत ही बढ़िया प्लान है, सेविंग प्रोटेक्शन का बहुत जबरदस्त कॉम्बिनेशन है along with the guaranteed addition. तो चाहे तो आप इसे अपने लिए या फिर अपने बच्चे के लिए इस प्लान को जरूर लीजिए, क्योंकि जबरदस्त कॉम्बिनेशन है, तो इसे आप जरूर लें अपने लिए या फिर अपने बच्चे के लिए। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर कोई क्वेरी है, कोई क्वेश्चन है तो मुझे कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। Thanks for watching the video and best of luck.